नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं। HSSC CRPF ESIC exam के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जिनको सॉल्व करने वाले हम विद रैशनल है। आप लोगों से गुजारिश, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो सेशन में हम बात करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ ट्रिकी, कुछ कंसेप्चुअल एमसीक्यू, तो फटाफट शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, मैक्सिमम जो है स्टूडेंट को कनेक्ट कर दीजिए। एक शानदार एमसीक्यू सेशन जिसका आगाज करेंगे हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के साथ में। तो आज के इस एमसीक्यू सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। Physician has prescribed NPH insulin for a client with diabetes mellitus. Which statement indicates that the client knows when the peak action of the insulin occurs? NPH insulin वहां पे पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया गया है। क्वेश्चन ने आपको पूछा है कि एनपीएच इंसुलिन का पीक एक्शन कब होगा। NPH insulin, N insulin, intermediate insulin को बोला जाता है, है ना। ये एन इंसुलिन जो है वो इंटरमीडिएट इंसुलिन होता है। इसका पीक एक्शन पूछा आपको कब होता है। फर्स्ट है I will make sure I eat breakfast within two hours of taking my insulin. Insulin लेने के दो घंटे के अंदर अंदर मुझे ब्रेकफास्ट करना है, ये बात श्योर है। दूसरा, I will need to carry candy और some form of sugar with me all the time. मुझे हर समय अपने साथ में कुछ के, कैंडी और शुगर जो है वो साथ में रखना पड़ेगा क्योंकि कभी भी हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है। Last, I will eat a snack around three o'clock each afternoon. Her afternoon को तीन बजे के आसपास मुझे स्नैक लेना पड़ेगा। Last, I can save my dessert from soup, super for a bed time snack, है ना। रात को बेड टाइम के समय मुझे स्नैक लेने की जरूरत है। चार ऑप्शन लिए हुए हैं। एनपीएच इंसुलिन का जो है वो पीक टाइम का अगर आपको आइडिया है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप आराम से दे सकते हैं। फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। दो घंटे के अंदर अंदर लेना, या कैंडी रखना साथ में, या तीन बजे के आसपास स्नैक लेना, या बेड टाइम के समय स्नैक लेने की जरूरत है। एनपीएच इंसुलिन का पीक टाइम आप सबको पता होगा, एन इंसुलिन का आठ से बारह घंटे होता है। इसका पीक जो होता है वो आठ से बारह घंटे होता है। इंटरमीडिएट इंसुलिन होता है, दिन में दो टाइम दे सकते हैं क्योंकि बारह घंटे में इसका पीक होता है और असर सोलह घंटे तक रहता है, तो दिन में दो टाइम देने वाला इंसुलिन होता है एनपीएच इंसुलिन। तो ये जो एनपीएच इंसुलिन है इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन जो होता है वो 90 टू 120 मिनट्स पे होता है। 90 से 120 मिनट मतलब डेढ़ से दो घंटे में इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है, है ना। One and half to two hours इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है। तो दो घंटे बाद में इसका एक्शन शुरू होगा, तो दो घंटे के अंदर अंदर जो है ब्रेकफास्ट अपन ले रहे हैं।
दो घंटे के अंदर अंदर ब्रेकफास्ट ले रहे हैं, इस ये ये कोई ट्रूनेस नहीं है, मतलब इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन जो है वो दो घंटे बाद में होता है, दो घंटे के बाद में लेवे। जैसे आपने लेते ही आधा घंटा में ब्रेकफास्ट लिया तो इसका कोई नॉर्मल सेंस वाली बात नहीं है, है ना। तो ए इनकरेक्ट हो गया क्योंकि जो ऑनसेट ऑफ एक्शन है वो हमने बोला 90 टू 120 मिनट्स होता है। बी ऑप्शन जो है वो गलत है क्योंकि ये जो इंसुलिन होता है इसका टाइम रिलीज जो रहेगा वो यूजुअली जो है वो सडन हाइपोग्लाइसीमिया कभी भी नहीं करता है। जिन मरीजों को किसी इंसुलिन से सडन हाइपोग्लाइसीमिया होने की संभावना होती है उनको साथ में कैंडी और शुगर जो है वो कैरी करना होता है। इससे सडन हाइपोग्लाइसीमिया होता ही नहीं है तो ये कैरी करने की जरूरत नहीं है। तो ए गलत हो गया, बी गलत हो गया। सी ऑप्शन में लिखा हुआ है तीन बजे के आसपास स्नैक लेंगे, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तीन बजे के आसपास स्नैक लेंगे क्योंकि वो एक टाइम पीरियड होता है जिस समय हाइपोग्लाइसीमिया होने की संभावना होती है, क्योंकि हमने बोला पीक एक्शन आठ से बारह घंटे बाद में होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा, सी, है ना। पीक एक्शन आठ से बारह घंटे होने की वजह से तीन बजे के आसपास मरीज को हाइपो होने की संभावना है, इसलिए उसको उस समय जो है कुछ एक्स्ट्रा स्नैक के रूप में इंटेक करना होता है। डी ऑप्शन यहाँ पे खोटा है, बेड टाइम के समय स्नैक और ये लेने का कोई खास जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, C, I will eat a snack around three o'clock each afternoon. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। A client with rheumatoid arthritis is receiving methotrexate. After reviewing the client's chart, the physician ordered velcovorin, leucovorin, calcium आता है वेलकोवोरिन में। तो मरीज को रूमेटॉइड आर्थराइटिस के लिए क्या चल रहा था, मेथोट्रेक्सेट, और फिजिशियन ने उसको ऑर्डर किया वेलकोवोरिन। The rationale for administrating leucovorin calcium to a client receiving methotrexate. कोई भी मरीज जो मेथोट्रेक्सेट रिसीव कर रहा है उस मरीज को ल्यूकोवोरिन या वेलकोवोरिन देने का क्या आपका उद्देश्य है, क्या रैशनल है इसके पीछे। फर्स्ट ऑप्शन है treat iron deficiency anaemia cause by chemotherapeutic agent. ये जो कीमोथेरेप्यूटिक एजेंट है मेथोट्रेक्सेट, इससे होने वाले आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया को ट्रीट करने के लिए दे रहे हैं। दूसरा है create a synergistic effect that shorten treatment life. Synergistic effect देता है मतलब ये उस दवाई के इफेक्ट को बढ़ाता है, है ना। किसी भी एक दवाई के साथ में दूसरी दवाई देने पे वो पहले वाली दवाई के इफेक्ट को अगर बढ़ा देती है उसको सिनर्जिस्टिक इफेक्ट कहते हैं, तो इसकी वजह से दे रहे हैं। तीसरा increase the number of circulating neutrophil, circulating neutrophil के नंबर को बढ़ाने के लिए देते हैं। ये लास्ट है reverse drug toxicity and prevent tissue damage. जो मेथोट्रेक्सेट है उसकी होने वाली टॉक्सिसिटी को रिवर्ट करने के लिए और टिश्यू डैमेज को प्रिवेंट करने के लिए देते हैं। कौन सा करेक्ट आंसर है, फटाफट से जवाब लिखिएगा।
बहुत सिंपल सा है। मेथोट्रेक्सेट जो दवाई है इसके बारे में एक खास इंपॉर्टेंट बात है कि ये दवाई फोलिक एसिड एंटागोनिस्ट है। ये दवाई क्या है? Folic acid antagonist. जब फोलिक एसिड एंटागोनिस्ट है तो फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी होगी, आयरन की नहीं होती है, इसलिए पहला आंसर तो खोटा हो गया। ये दवाई क्या है? फोलिक एसिड एंटागोनिस्ट, तो इस दवाई से आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया नहीं होता है। ये जो दवाई के साथ में जब ये फोलिक एसिड एंटागोनिस्ट है तो इस दवाई के साथ में हम ल्यूकोवेरिन दवाई इसलिए देते हैं ताकि ये दवाई मेथोट्रेक्सेट के टॉक्सिक इफेक्ट को कम करती है। इसका टॉक्सिक इफेक्ट है फोलिक एसिड एंटागोनिस्ट, तो इसके इस टॉक्सिक इफेक्ट को कम करती है मेथोट्रेक्सेट, मेथो सॉरी ल्यूकोवोरिन। तो मेथोट्रेक्सेट के सिनर्जिस्टिक इफेक्ट ये नहीं देती है और न ये सर्कुलेटिंग न्यूट्रोफिल को बढ़ाती है। ए, बी और सी तीनों ही खोटे जवाब है। ये दवाई इस इस ड्रग के टॉक्सिसिटी के इफेक्ट को रिवर्ट करती है और टिश्यू डैमेज को क्या करती है? प्रिवेंट करती है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? डी। तो ए, बी और सी तीनों क्या हो गए? खोटे। बहुत ही बढ़िया, करेक्ट आंसर है डी। बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। A client tell the nurse that she is allergic to egg, dog, rabbits and chicken feathers. मरीज ने क्या यहाँ बोला है? क्लाइंट जो है वो नर्स को कह रहा है कि उसको एलर्जी है। किससे एलर्जी है? एग से, डॉग से, रैबिट से और चिकन के फीतर से, पंखों से। Which order should the nurse question? कौन से ऑर्डर को आप क्वेश्चन करेंगे? जिस मरीज को dog, rabbit, egg, chicken feather से एलर्जी है उसको कौन सा ऑर्डर मिलने पे आप उसको क्वेश्चन उठाएंगे? TB skin test, rubella vaccine, ELISA ELISA test और चेस्ट एक्सरे। कौन सा टेस्ट आप क्वेश्चन करेंगे जिसको एग, रैबिट और चिकन फीतर से एलर्जी है? बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने ठीक जवाब देने की कोशिश की है। वो मरीज जिसको एलर्जी है, जो मरीज जिसको एलर्जी है डॉग, एग, रैबिट्स और चिकन फीतर से, उस मरीज में मोस्ट लाइकली हम रूबेला का वैक्सीन काम में नहीं लेते। रूबेला का वैक्सीन जो है इसके अंदर जो है आ, मतलब जिसको इससे एलर्जी है उसको रूबेला से एलर्जी होने की संभावना है, है ना। जिसको डॉग, एग, रैबिट और चिकन फीतर से एलर्जी है वो मरीज को रूबेला के वैक्सीन से एलर्जी होगी। तो ये अगर उसको ऑर्डर हुआ है तो इस पे हम क्वेश्चन उठाएंगे, ये नहीं दे सकते, है ना। जो जिस क्लाइंट को एलर्जी है नियोमाइसिन से, किससे? नियोमाइसिन से, वो भी इसकी रिस्क पे होता है। नियोमाइसिन से अगर एलर्जी है नियोमाइसिन से तो वो भी रिस्क पे होता है। ए, सी और डी जो ऑप्शन है, टीबी टेस्ट, एलाइजा और चेस्ट एक्सरे, ये इनकरेक्ट है क्योंकि जिस मरीज को इससे प्रॉब्लम है उसको ये टेस्ट करने से कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अगर इसको डॉग, बेयर, रैबिट है तो टीबी टेस्ट कर सकते हैं, एलाइजा कर सकते हैं, चेस्ट एक्सरे कर सकते हैं, लेकिन नहीं करने वाली चीज क्या है? रूबेला वैक्सीन आप नहीं लगा सकते। तो बी यहाँ पे आंसर बनेगा, ए सी डी खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
The physician has prescribed ranitidine Zantac for a client with erosive gastritis. एक मरीज है जिसको इरोजिव गैस्ट्राइटिस हुआ है, that is the inflammation of inner layer of stomach, उसको रेनिटिडिन दवाई प्रिस्क्राइब की है। The nurse should administer the medication. कब ये मेडिकेशन आप एडमिनिस्टर करोगे? इरोजिव गैस्ट्राइटिस हुआ है, जेंटेक दवाई आप मरीज को प्रिस्क्राइब किया, तो ये देने का टाइम क्या है? 30 minute before meal, with each meal, in a single dose at bed time, 60 minutes after meal. क्या एग्जैक्ट टाइम है मेडिकेशन देने का? पे जो जेंटेक रेनिटिडिन दवाई है वो हिस्टामिन ब्लॉकर है, एस टू रिसेप्टर ब्लॉकर है। ये मेडिकेशन जो है वो एस टू रिसेप्टर ब्लॉकर है। ये ड्रग जो है उसको दिया जाता है हमेशा, याद रखिएगा, इस ड्रग को दिया जाता है हमेशा विद मील। बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। कुछ लोगों ने जवाब देने की कोशिश की है, बी करेक्ट आंसर है, विद मील देते हैं हमेशा, बिफोर मील नहीं, खोटा। 30 मिनट बिफोर मील गलत है। जिन्होंने भी ये आंसर लिखा वो 10-10 बार आंसर लिखेंगे बी, 10 टाइम्स आंसर बी, क्योंकि इसको खाने के साथ में देते हैं। ऑप्टिमल इफेक्ट लाने के लिए खाने के साथ देना होता है, इसको कभी भी बिफोर मील जो है वो नहीं देते हैं, इसलिए ये आंसर खोटा हो गया। सिमेटिडिन दवाई जो होती है, हिस्टामिन ब्लॉकर जो होती है, उसको एक सिंगल डोज में बेड टाइम दिया जाता है, है ना। ये सिमेटिडिन जो दवाई होती है, सिमेटिडिन, उसको दिया जाता है, रेनिटिडिन को नहीं। सिमेटिडिन जो होती है उसको सिंगल डोज में बेड साइड दिया जाता है। सो सी जो है वो इनकरेक्ट हो गया, यहाँ पे गलत जवाब हो गया, खोटा हो गया। और द जो ये दवाई जो है ये 60 मिनट आफ्टर मील इसका कोई इफेक्ट ही नहीं आएगा। तो अच्छा एब्जॉर्प्शन बढ़िया होता है खाने के साथ में। तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ए सी और डी तीनों ही क्या हो गए, खोटे जवाब हो गए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। A client is admitted to the hospital following a gunshot wound to the abdomen. A temporary colostomy is performed and the physician writes an order to irrigate the proximal end to the colostomy. The nurse is aware that the proximal end of a double barrel colostomy is the end that. एक मरीज एडमिट हुआ हॉस्पिटल में, गन शॉट वुंड इंजरी हुई उसको, समझिएगा, एब्डोमेन के ऊपर। टेम्पररी उसमें क्या की आपने, कोलोस्टोमी बनाई। फिजिशियन ने राइट किया कि ऑर्डर की इरिगेट करो proximal end of the colostomy, proximal end को इरिगेट करो। नर्स जो है वो अवेयर है कि जो प्रोक्सिमल एंड होता है कोलोस्टोमी का, डबल बैरल कोलोस्टोमी का, वो एंड कौन सा होता है। मतलब आपको बोला कि प्रोक्सिमल एंड जो है उसको इरिगेट करो, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो कोलोस्टोमी की हुई है, ये कोलोस्टोमी कैसी है, डबल बैरल कोलोस्टोमी है। तो ये डबल बैरल कोलोस्टोमी के अंदर प्रोक्सिमल एंड कौन सा होता है? पहला है is the opening on the client's left side, left side वाले opening, is the opening on the distal end of the client's left side, left side में डिस्टल एंड पे होने वाली opening, is the opening on the client's right side, is the opening on the distal right side.
Left side distal left side, right side distal right side. Question ने पूछा है proximal end of the colostomy को इरिगेट करना है तो प्रोक्सिमल एंड कौन सा होगा? Proximal end double barrel colostomy है। Proximal end double barrel colostomy का हमेशा वो एंड होता है जो किसकी तरफ हो, स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ। वो एंड होता है जो किसकी तरफ हो, टुवर्ड्स द स्मॉल इंटेस्टाइन। और इस एंड को कौन सा एंड बोलते हैं? End opening on the client's right side. C यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, राइट साइड। समझ पा रहे हो बात को, है ना? जो राइट साइड के अंदर एंड है उसको प्रोक्सिमल एंड कहते हैं, है ना? प्रोक्सिमल एंड पूछा है, पास वाला पूछा है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन पहले है, लार्ज इंटेस्टाइन बाद में। कोलोस्टोमी कोलन के अंदर ओपनिंग की जाती है। तो आप सबको पता होगा कि आपका जो ड्यूडिनम है, स्टोमक है, उसके बाद में ड्यूडिनम है, जेजुनम है, उसके बाद में इलियम है, सिकम है, फिर कोलन है, असेंडिंग, ट्रांसवर्स, डिसेंडिंग और सिग्मोइड। तो जो राइट साइड के का होता है ये प्रोक्सिमल एंड है। कोलोस्टोमी की तो कोलन में किया, कोलन में किया तो यहां से स्टार्ट किया तो ये एंड हमेशा राइट में होगा, फिर ये ट्रांसवर्स हो गए, फिर डिसेंडिंग होगी तो ये एंड लेफ्ट में होता है, तो लेफ्ट वाला तो डिस्टल हो जाएगा। और हमें क्या पूछा है, प्रोक्सिमल एंड पूछा है, तो प्रोक्सिमल किधर बनेगा, राइट साइड के अंदर। तो जो ओपनिंग राइट साइड में है वो प्रोक्सिमल एंड होता है। प्रोक्सिमल एंड डबल बैरल में किधर होगा, end of the right side. Distal end जो है जो है लेफ्ट साइड में होता है, है ना? तो लेफ्ट साइड में हमेशा डिस्टल एंड होगा और डिस्टल राइट साइड नहीं, डिस्टल राइट साइड फिर डिस्टल होगी। हमें तो प्रोक्सिमल पूछा है तो राइट साइड में भी प्रोक्सिमल हमें काम में लेना है, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन के पास होगा। समझ पा रहे हो कंसेप्ट को, इसलिए करेक्ट आंसर सी बनेगा। ए बी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। When the nurse check the fundus of a client on the first postpartum day, she notes that the fundus is firm at the level of the umbilicus and is displaced to the right. The next action the nurse should take is, fundus का एग्जामिन कर रहे हो पोस्टपार्टम टाइम के अंदर और फंडस फर्म है, अम्बिलिकस से लेवल के ऊपर है और थोड़ा राइट साइड में डिस्प्लेस हो, हो चुका है। अगला एक्शन क्या रहेगा आपका? Check the client's bladder distension, assess the blood pressure for hypotension, determine whether the oxytocic drug was given, check for the expulsion of small clots. फटाफट से जवाब लिखिएगा। फंडस बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल लॉजिक है, फटाफट से आंसर लिखिएगा। कुछ लोग जवाब दे रहे हैं, किन्होंने ए दिया है, किन्होंने सी दिया है, डी दिया। देखिएगा फंडस फर्म है अम्बिलिकस के लेवल पे है और राइट साइड में डिस्प्लेस हो चुका है। जब भी आपको क्वेश्चन में दिया जाए कि फंडस जो है वो राइट या लेफ्ट साइड में डिस्प्लेस है, मतलब खिसका हुआ है, इसका मतलब उसके नीचे फंडस के नीचे होता है ब्लैडर, तो ब्लैडर डिस्टेंडेड है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यूरिन रिटेंड हो जाता है, ब्लैडर डिस्टेंड हो जाता है, फंडस डिस्प्लेस हो जाता है। तो ये फंडस का राइट या लेफ्ट साइड में डिस्प्लेस होना ब्लैडर के डिस्टेंशन को इंडिकेट करता है। बी गलत जवाब है क्योंकि जो फाइंडिंग है यहाँ पे वो ब्लड प्रेशर या हाइपोटेंशन से संबंधित नहीं है, मतलब जो ऊपर फाइंडिंग दी हुई है उसका संबंध हाइपोटेंशन से है ही नहीं। ऑक्सीटोसिन ड्रग जो है यूज करते हैं यूट्रस को कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, है ना, और वो तब करते हैं जब वहां पे जो है आपको ऑक्सीटोसिन लिया हुआ हो। यहाँ पे क्वेश्चन में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि मरीज को जो है ऑक्सीटोसिन कहीं मिला है, तो यहाँ पे ऑक्सीटोसिन अब देने का कोई सेंस नहीं है, तो यहाँ डिटरमाइन करने की जरूरत नहीं है कि ड्रग को दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, है ना। और लास्ट ऑप्शन में लिखा हुआ है एक्सपल्जन ऑफ स्मॉल क्लॉट जो है वो नॉर्मल होते हैं, उनको चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये नॉर्मल है, है ना, तो इसके साथ में कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। राइट साइड में डिस्प्लेस हुआ है, इसका एकमात्र रीजन है ब्लैडर का डिस्टेंशन, तो ब्लैडर खाली करवाओ, ये सबसे पहली प्रायोरिटी है। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। बी, सी और डी तीनों ही क्या हो चुके हैं, खोटे जवाब हो चुके हैं, तो इनकी तरफ आपको ध्यान देने की भी जरूरत नहीं है। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। The physician has ordered a CAT, computerized axial tomography scan for a client with a possible cerebral aneurysm. Which information is most important to the nurse who is preparing the client for CAT scan? मरीज को क्या ऑर्डर हो गया है, कैट जांच कराओ साहब, कंप्यूटराइज एक्सियल टोमोग्राफी, ये फुल फॉर्म है कैट की, और ये स्कैन करवाओ आप जाके। सेरिब्रल एन्यूरिज्म की संभावनाएं जता रहे हो आप, तो आपको कौन सी इंफॉर्मेशन जो है आपको ध्यान रखनी होगी जब आप मरीज को कैट के लिए तैयार कर रहे हो। पहली है कि हैविंग हर मेंस्ट्रुअल पीरियड में तो नहीं है लेडी, हिस्ट्री नहीं है उसमें क्लस्ट्रोफोबिया की, एलर्जी तो नहीं है उसको ऑयस्टर से, या सेंसरी डेफनेस तो नहीं है उसको। कौन सी चीज को आप ध्यान में रखेंगे? चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। सीटी, एमआरआई की बात मैंने लास्ट सेशन में की थी और वहां पे करेक्ट आंसर था डेफनेस, आपको याद है तो बहरापन, एमआरआई प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे क्या चीज आप ध्यान में रखेंगे, क्या कौन सी चीज प्रॉब्लम करेगी जब कैट स्कैन आप कर रहे हैं, कैट स्कैन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, कौन सी चीज का आप ध्यान रखेंगे? वेरी गुड, कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। सीटी स्कैन से पहले जो डाई काम में लेते हैं उससे प्रॉब्लम होती है, तो मरीज को अगर ऑयस्टर से एलर्जी की हिस्ट्री है, check for history of allergy for any CT scan, किसी भी तरीका का आप कंप्यूटराइज एक्सियल टोमोग्राफी करते हैं, सीटी करवाते हैं मरीज का, तो आप डाई यूज करते हैं तो उससे पहले एलर्जी चेक करना जरूरी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है। एलर्जी के लिए आप चेक करें, एलर्जी तो वहां पे प्रॉब्लम नहीं हो रही है। ए जो है वो इनकरेक्ट है because जो कैट है वो मेंसेस से उसका कोई संबंध नहीं है। क्लस्ट्रोफोबिया की अगर मरीज को हिस्ट्री है।
तो उसके लिए चेक करना का, का जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कैट से संबंधित नहीं है। Claustrophobia fear from close space होता है क्लस्ट्रोफोबिया, ज्यादातर एमआरआई से पहले मरीज को रहता है। तो ये कैट स्कैन के अंदर बिल्कुल भी प्रॉब्लमेटिक इश्यू नहीं है। और सेंसरी डेफनेस जो है लास्ट ऑप्शन में लिखा हुआ है, इसका संबंध भी कैट स्कैन से नहीं है, क्योंकि वहां पे कोई सुनने की जरूरत ही नहीं है। ए, बी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। डाई से एलर्जी है तो कैट स्कैन नहीं हो सकता, तो डायस्टर एलर्जी जो है उसके लिए, ऑयस्टर एलर्जी के लिए मरीज को जरूर चेक करना होता है जब कैट स्कैन का हम प्रिपरेशन कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। A six month old client is placed on strict bed rest following a hernia repair. Which toy is best suited to the client? छह महीने का बच्चा है, स्ट्रिक्ट बेड रेस्ट बोल दिया उसको हर्निया रिपेयर के बाद में, कौन सा खिलौना उसके लिए सबसे ज्यादा सूटेबल है? कितना अच्छा क्वेश्चन। छह महीने के बच्चे में हर्निया रिपेयर के बाद में इंपॉर्टेंट खिलौना, colourful crib mobile, hand held electronic game, cars in a plastic container, thirty piece jigsaw puzzle. सबसे अच्छा खिलौना छह महीने के बच्चे का, सबसे अच्छा खिलौना छह महीने के बच्चे के लिए। अलग अलग ऑप्शन है। पहला ऑप्शन लिखा हुआ है कि उसको आप क्या देंगे, कलरफुल क्रिब मोबाइल। छह महीने के बच्चे के लिए कलरफुल जो मोबाइल है वो बहुत, मतलब हम कह सकते हैं कि पुराना मामला है, मतलब छह महीने से पहले अगर बच्चा होता, एक महीने का दो महीने का, तो उस कलरफुल मोबाइल से वो उसके लिए अच्छा खिलौना होता है। लेकिन ये बच्चा थोड़ा बड़ा हो चुका है तो इसके लिए ये छोटे बच्चों के लिए, ज्यादा छोटे बच्चों के लिए, एक महीना दो महीना के लिए, इसलिए गलत हो गया। सी ऑप्शन बी में जो लिखा हुआ है हैंड हेल्ड इलेक्ट्रॉनिक गेम, और डी में लिखा हुआ थर्टी पीस ऑफ जिक्सो पजल, ये इस बच्चे के लिए बहुत बड़े लेवल के गेम है। ये बच्चा बहुत छोटा है इनके पीछे, मतलब ये ये छह महीने के बच्चे के लिए चीजें उचित नहीं है गेम और पजल, इनके लिए बच्चे का उम्र ज्यादा चाहिए होता है, जबकि क्रिब मोबाइल छोटे बच्चे के लिए उचित है। इस बच्चे के लिए जो हमारा छह महीने का बच्चा है जिसका हर्निया रिपेयर हुआ है और स्ट्रिक्ट बेड रेस्ट है, उस बच्चे के लिए हमारे car in a plastic container बिल्कुल करेक्ट है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। प्लास्टिक कंटेनर के अंदर कार उसको अगर हम सुपुर्द कर दे तो ये इस बच्चे के लिए बेस्ट ऑप्शन है यहाँ पे। तो C is the correct one. A B और डी तीनों ही खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। The nurse is preparing a discharge a client with a long history of polio. The nurse should tell the client that long history रही है पोलियो की और उसकी डिस्चार्ज प्लानिंग हो रही है, तो प्लानिंग के समय क्या आप मरीज को बोलेंगे, क्या चीज उसको समझाएंगे? फर्स्ट है taking a hot bath will decrease stiffness and spasticity, hot bath लेगी तो स्टिफनेस और स्पास्टिसिटी कम हो जाएगी। सेकंड है schedule of strenuous exercise will improve muscle strength, एक बढ़िया एक्सरसाइज जो है वो मसल की स्ट्रेंथ को बढ़ाएगी। थर्ड है rest period should be schedule throughout the day, पूरे दिन के दौरान रेस्ट का पीरियड जो है वो शेड्यूल होना चाहिए। लास्ट है visual disturbance may be corrected with prescription glasses, visual disturbance जो है उसको करेक्ट किया जाता है जो भी ग्लासेज जो है वो प्रिस्क्राइब किए उसके द्वारा। चार बातें यहाँ पे लिखी हुई है, कौन सी बात करेक्ट है पोलियो में मरीज को जब डिस्चार्ज हिस्ट्री आप बना रहे हैं उस समय, which is the correct one. Polio के मरीज में सबसे खास बात होती है उसमें मसल वीकनेस होती है, मसल में वीकनेस होती है, तो उसको बीच बीच में दिन भर के काम में रेस्ट चाहिए होता है एनर्जी को कंजर्व करने के लिए। करेक्ट आंसर रहेगा सी, रेस्ट पीरियड चाहिए उसको, शेड्यूल करे पूरे दिन के काम के अंदर, अपनी एनर्जी को कंजर्व कर पाता है। कुछ लोगों ने सही जवाब दिया, वेरी गुड, लेकिन बहुत सारे लोगों ने खोटा जवाब भी दिया है। कंसेप्ट समझिएगा, मसल वीकनेस है, हर काम को करने में थकान होगी तो बीच बीच में रेस्ट चाहिए। ए इनकरेक्ट है क्योंकि हॉट बाथ जो है वो बर्न कर सकता है इस मरीज में, हॉट बाथ नहीं ले सकता, इससे बर्न हो सकता है, इसलिए ये इस मरीज में हम क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं कि उसका सेंसेशन प्रॉपर नहीं होता है। वार्म बाथ जो है वो हेल्पफुल है, हॉट बाथ की जगह क्या दे सकते हो, वार्म बाथ, ल्यूक वार्म, लेकिन हॉट नहीं। हॉट और वार्म में फर्क है, हॉट मतलब अंगारा, वार्म मतलब नुकनुया, तो आप वार्म बाथ दे सकते हो, हॉट बाथ आपको क्या करना है, अवॉइड करना है, वो आपको नहीं देना होता है इस पेशेंट को। बी ऑप्शन जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि स्ट्रेंगुअस एक्सरसाइज जो है वो एडवाइजेबल नहीं है, ये खतरनाक है इस मरीज के लिए, ये ये नहीं कर सकता, इससे बहुत ज्यादा थकान होगी। और लास्ट ऑप्शन जो डी है वो इनकरेक्ट है क्योंकि विजुअल डिस्टर्बेंस जो है वो पोलियो से होता ही नहीं है, तो उसको करेक्ट करने की कहां जरूरत है। ए बी और डी जब तीनों ही खोटे जवाब हो गए तो आपके सामने एक ही ऑप्शन बचा और वो ऑप्शन कौन सा है, सी, कि रेस्ट पीरियड शेड्यूल करे पूरे दिन के कार्यों के अंदर, और ये पोलियो के मरीज में मसल वीकनेस जब होती है तो ये काम उसको करना होता है। कोई चीज इंपॉर्टेंट एमसीक्यू, ट्रिकी एमसीक्यू आज का इस वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा। होप सो आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव दे, और इसके अलावा एक काम करें, भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने, तो सारथीपन दिखाइए फटाफट से और कई लोगों तक अप्रोच कर लीजिए और किसी की मुस्कान का कारण बनिए, क्योंकि जो है बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप अगर किसी की मुस्कान का कारण बनते हैं तो भगवान अपने आप आपको मुस्कान देने की कोशिश करता है और आपको मुस्कान अपने आप मिलेगी। तो कुछ कर दिखाइए ऐसा कि दुनिया करना चाहिए आपके जैसा। मिलते हैं दोबारा एक नई एनर्जी, नए एमसीक्यू सेशन के साथ में, कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ ट्रिकी, कुछ कंसेप्चुअल एमसीक्यू। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।